घने जंगल में एक कौवी अपने दो बच्चों के साथ रहती थी। पड़ोस में किसी भी पक्षी का घोंसला नहीं था, क्योंकि वो अकेला रहना पसंद करती थी। कोई भी पक्षी उसके पड़ोसी पेड़ पर आकर घोंसला बनाने का सोचता तो कौवी उसे वहाँ से भगा देती। तोते, मोटी चोंच वाले, यहाँ तिनके क्यों इकट्ठे कर रहे हो? कौवी, मैं इस पेड़ पर अपने लिए घोंसला बनाना चाहता हूँ। ये सुनकर कौवी आगे बढ़ती है और तोते के जमा किए हुए सारे तिनके ज़मीन पर गिरा देती है। भाग यहाँ से, यहाँ मैं रहती हूँ, मैं किसी को अपने पास नहीं रहने दूँगी। बेचारा तोता रोता हुआ वहाँ से चला जाता है। कवि के घर के आसपास काफ़ी भोजन था, इसलिए उसे भोजन लेने दूर तक नहीं जाना पड़ता था। अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि एक चिड़िया उड़ते उड़ते उस दिशा में आ जाती है। ये पेड़ ठीक है, मैं इसी पेड़ पर अपना घोंसला बना लेती हूँ। ये सोचकर चिड़िया अपना घोंसला बनाना शुरू करती है। कवि भोजन लेने गई हुई थी, इसलिए शाम तक कवि के आने से पहले पहले चिड़िया अपना एक सुंदर सा घोंसला बना लेती है। शाम होते ही कवि वापस आ जाती है। मम्मा मम्मा, वो देखें सामने, चिड़िया ने अपना घोंसला बना लिया है। अब ये चिड़िया कहाँ से आ गई? मैं अभी जाकर इसे देखती हूँ। कवि गुस्से में चिड़िया के घोंसले की तरफ़ जाती है। चिड़िया, तुमने इस पेड़ पर घोंसला किससे पूछकर बनाया है? चिड़िया समझ आती है कि अब कवि उसे यहाँ से भगाएगी, इसलिए चिड़िया झूठ बोलती है। कवि बहन, शांत हो जाएँ, मैं कल सुबह यहाँ से चली जाऊँगी। आज की रात आप मुझे यहाँ गुजार लेने दें। फिर गोरी कवि वहाँ से चली जाती है। कवि अपने बच्चों को भोजन देती है। बच्चों, अब हमारे घर के करीब करीब से भोजन खत्म हो गया है। कल मुझे भोजन लेने दूर जाना होगा। मगर मम्मा, हमें कोई चील खा जाएगी। ये सुनकर कवि डर जाती है और वो चुप रहती है। सुबह हो जाती है। आज कवि को भोजन लेने दूर जाना था। वो अपने बच्चों को अकेला भी नहीं छोड़ सकती थी, इसलिए वो कुछ सोचकर चिड़िया के पास जाती है। चिड़िया, थोड़ी देर तुम मेरे बच्चों के पास बैठ जाओ, मैं भोजन लेने जा रही हूँ और मेरे बच्चे अकेले डर रहे हैं। मगर मुझे तो आज यहाँ से जाना था। हाँ, अगर आप कहती हैं तो आज मैं इसी घोंसले में रुक जाती हूँ। मेरे बच्चों का ध्यान रखना। फिर कौवी भोजन की खोज में चली जाती है। कौवी दूर तक जाती है। पीछे चिड़िया कौवी के घोंसले में बैठी कौवी के बच्चों की रक्षा कर रही थी और फिर आसमान पर एक चील मंडलाने लगती है। बचो बचो, छुप जाओ, दुष्ट चील आसमान पर फिर रही है, खतरा है। ये सुनकर बच्चे चिड़िया के पंखों में छुप जाते हैं। कम वक्त आज तो कोई भी छोटा बच्चा नज़र नहीं आ रहा, कहीं और जाती हूँ। फिर वो चील वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर बाद कवि भी भोजन लेकर आ जाती है। अपने बच्चे डरे हुए देखकर कवि चिड़िया से पूछती है, चिड़िया, बच्चे इतने डरे हुए क्यों हैं? कवि आप जैसे ही गई तो पीछे से एक चील आकर आसमान में मंडलाने लगी। मैंने बच्चों को अपने पंखों में छुपा लिया।
मम्मा मम्मा, वो चील बहुत बड़ी थी।
कवि बहुत खुश होती है। आज चिड़िया ने उसके बच्चों को चील से बचा लिया था। कवि बहन, अकेले जीना बहुत मुश्किल है। हमें एक दूसरे की मदद की ज़रूरत पड़ती रहती है।
हाँ चिड़िया, अब हम हमेशा मिलजुल कर रहेंगे और हमेशा एक दूसरे की मदद करेंगे।
फिर शाम को चिड़िया किसान के खेत से एक मकई का भुट्टा लाती है और अपने पड़ोसियों की दावत करती है। छोटे बच्चे मकई खाकर बहुत खुश होते हैं।
मम्मा, चिड़िया आंटी का भोजन बहुत स्वादिष्ट है।
कल मैं छोटे बच्चों को मीठा फल भी ला कर दूँगी। कभी आज रात बच्चों को मेरे पास ही छोड़ जाए, मैं बच्चों को कहानी सुनाऊँगी।
चिड़िया, सच, आप बहुत अच्छी हो। आपके आने से तो हमारी खुशियाँ और भी बढ़ गई हैं।
ऐसे वो सब खुशी खुशी वहाँ रहने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें हमेशा मिलजुल कर रहना चाहिए और एक दूसरे की मुसीबत में एक दूसरे के काम आना चाहिए।